नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. पौराणिक मान्यता के अनुसार जो बुद्धि के देव हैं गणेश जी, उनको दुर्वा अति प्रिय है और बुधवार का दिन उनका दिन है। तो अगर आप हर बुधवार दुर्वा दल उन्हें अर्पित करें तो जीवन की सभी परेशानियाँ समाप्त होती है। लेकिन सिर्फ तीन बुधवार एक महाप्रयोग कर लें तो आपके जीवन में कभी कोई परेशानी आएगी ही नहीं। तो भगवान गणेश प्रथम पूज्य विघ्नहर्ता देव हैं और किसी भी शुभ मंगल कार्य को करने के पहले इनकी पूजा होती है। शास्त्रों में बुधवार का दिन गणेश जी का दिन माना गया है और अगर आपकी कुंडली में बुध दोष हो, जो शारीरिक, आर्थिक, मानसिक परेशानी, जो परेशान हो रहे हैं इन चीज़ों से, कष्टों के निवारण के लिए बुधवार के दिन बस एक ही प्रयोग करें। अगर आप कर्ज में फंसे हैं, धन की मुश्किलें हैं, आपकी नौकरी व्यवसाय में रुकावटें हैं, आपके अंदर की फीलिंग अच्छी नहीं है, तो कोई भी कार्य करते हैं विघ्न बाधाएं आती है, तब बुधवार के दिन छोटा सा प्रयोग आप अपने घर में ही करना शुरू कर दें। आप तीन बुधवार भी कर सकते हैं और आप लगातार बाईस दिन, जैसे आज बुधवार है, आप आज से शुरू करेंगे तो तीन बुधवार आते आते इक्कीस बाईस दिन हो जाएगा। तो इस क्रम में भी आप रोज अर्पित कर सकते हैं। आप ना कर पाए, आपके घर में आपके बदले कोई भी व्यक्ति करेगा ये प्रयोग। जावित्री, आपको पता होगा गरम मसाला होता है जावित्री। जावित्री आपको लेनी है, आपको मार्केट में मिल जाएगा, ज़्यादा नहीं, पचास सौ ग्राम ले आइए या दो फूल ले आइए। उसको तोड़कर छोटे-छोटे टुकड़े बना लें। फूल को तोड़ लें, लाल रंग का फूल होता है, ऑरेंज कलर का, उसको तोड़कर छोटे-छोटे टुकड़े बना के एक डब्बे में स्टोर करके रख लें। और इसके बाद बुधवार के दिन गणेश जी को अर्पित करना शुरू कर दें। जैसे आप भोग लगाते हैं मान लीजिए, तो भोग वाले प्लेट में ही एक चुटकी रख दें, नहीं तो ऐसे ही आप गणेश जी की तस्वीर के सामने किसी पात्र में रख दें। शाम के समय उसको उठाइए और उठाकर रात में सोने के पहले, कुछ देर पहले, पूरे परिवार के साथ या सिर्फ आप ही उस जावित्री को प्रसाद के रूप में खा लीजिए। जावित्री को प्रसाद के रूप में आपको खाना है और खा के पानी पी के सो जाइए। और ये प्रयोग आप लगातार तीन बुधवार तक करें या सिर्फ तीन बुधवार भी कर सकते हैं, लेकिन लगातार आप तीन बुधवार तक करें तो बहुत अच्छा है। और खाइएगा जरूर प्रसाद के रूप में, आपके भाग्य के तमाम जो अवरोध है उसका नाश करेगा, भाग्योदय होगा और गणेश जी की कृपा से जीवन में कभी कोई विघ्न बाधाएं आपको परेशान ही नहीं करेगी। करके देखें, फिर कमेंट कीजिएगा। हर हर महादेव। धन्यवाद।